Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आपके साथ एक रेमेडी शेयर कर रही हूँ, होम रेमेडी, और जिसमें मैं आपको बताऊंगी बहुत ही कम, सिर्फ तीन चीज़ों से आ, ये मैंने सोप घर में तैयार किया है, जिससे आपके जो भी एक्ने की प्रॉब्लम है। बेसिकली मैंने सिर्फ तीन चीज़ों का इस्तेमाल किया है इस साबुन को बनाने में। तो आइए देखते हैं कि वो क्या चीज़ें हैं। तो सबसे पहले जो आ, ये साबुन बनाने के लिए हमें सामान चाहिए, आप चाहें तो सोप बेस ले सकते हैं सिंपल, और या फिर यहाँ पर मैंने आ, एक पेयर्स साबुन यूज़ किया है साबुन को बनाने में। तो आप चाहें तो पेयर्स ले सकते हैं या सिंपल कोई भी सोप बेस ले सकते हैं। इसके अलावा दो हम यूज़ करेंगे विटामिन ई के कैप्सूल, और उसके अलावा ये देखिए नीम की पत्तियां हैं, ये फ्रेश नीम की लीव्स हैं। इसके मैंने पंद्रह बीस स्टेम लिए और इस तरह से इसके लीव्स अलग कर लिए और इसे अच्छे से मैंने वॉश कर लिया। आ, सारे लीव्स को आप इसी तरह से बिल्कुल अलग कर लें और बहुत अच्छे से वॉश करना है ताकि जो भी धूल मिट्टी हो वो सब निकल जाए अच्छे से। और उसके बाद आ, इसे आप आ, एक मिक्सर जार में डाल लें। उसके बाद आप जो हमने यहाँ पे ये साबुन लिया था, उस साबुन को मैं एक ग्रेटर की हेल्प से ग्रेट करने वाली हूँ। और चाहे आप पेयर्स यूज़ करें चाहे कोई सोप बेस, बहुत ही इजीली ग्रेट हो जाता है क्योंकि काफ़ी माइल्ड होता है। तो पूरे साबुन को आप इसी तरह ग्रेट कर लें। उसके बाद जैसा कि मैंने आपसे कहा कि जो मैंने लीव्स ली थी उसे मैंने इस तरह से आ, एक मिक्सर ग्राइंडर में डाला है और उसका एक पेस्ट बना लिया है। और पानी चाहें तो आप एक चम्मच डाल सकते हैं और दरदरा एक पेस्ट तैयार कर लें। और उसके बाद जो साबुन हम तैयार करेंगे वो किस में करेंगे, तो वो मोल्ड्स की ज़रूरत पड़ने वाली है। अगर आपके पास सिलिकॉन मोल्ड्स हैं इस तरह के तो आप वो यूज़ कर सकते हैं, या घर में इस तरह से आमतौर पर डिब्बियाँ मिल जाती हैं तो आप उन डिब्बियों का भी यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आप सिंपल डिब्बी डिब्बी का यूज़ कर रहे हो तो वैसलीन लेकर उसमें अच्छे से आपको आ, उसमें रब करना है ताकि वो चिकना हो जाए, इजीली साबुन बाहर आ सके। तो जैसा मैंने किया है आप इस तरह से उस पर वैसलीन को सब तरफ अच्छे से उस पर आ, रब कर लें। और नेक्स्ट जो स्टेप होगा, आ, जो हमने साबुन को ग्रेट किया था उसे मैं एक सॉस पैन में डाल रही हूँ। तो आ, सारे साबुन को आप इस तरह से सॉस पैन में डाल लें। नेक्स्ट हमें एक जो सॉस पैन लिया है उस सॉस पैन से बड़ा एक बर्तन लेना है और उस बर्तन में हमें पानी गर्म होने रखना है। तो जब वो पानी बॉईल होने लगेगा तो ये सॉस पैन हम उसके ऊपर रखेंगे, यानी डबल बॉयलर की मदद से हम जो आ, हमारा साबुन है उसे हमें मेल्ट करना है। ध्यान रखें पानी उसके अंदर नहीं जाना चाहिए, बस पानी बॉईल हो और जो उसकी गर्मी है उससे ये साबुन अपने आप मेल्ट होगा। तो आप उसे हल इसी तरह से लगातार चलाते रहें। ये देखिए साबुन मेल्ट होने लगा और इसी तरह से ये पूरा सोप पूरी तरह से मेल्ट हो जाएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, ये अच्छे से मेल्ट हो चुका है। आप देख रहे होंगे काफ़ी हद तक मेल्ट हो चुका है। नेक्स्ट जो इसका स्टेप है वो ये है कि जो हमने ये नीम की पत्तियाँ क्रश की थी आ, मिक्सी में, तो वो हम इसमें दो बड़े चम्मच हम इसमें ऐड कर रहे हैं और उसे बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे इसमें आ, साबुन के साथ, ताकि जो साबुन के थोड़े बहुत पीसेस हैं वो भी अच्छे से मेल्ट हो जाएं। फ्रेंड्स, ये जो सोप हम तैयार कर रहे हैं बहुत ही अच्छा है स्किन के लिए, आप एक बार ट्राई करिए। और मार्केट से जो आप आ, लेते हैं साबुन अपने फेस के लिए, आप लेना भूल जाएंगे। ये इतना इफ़ेक्टिव है, आपके चेहरे पे किसी भी तरह के दाग हैं या किसी भी तरह के जो पिंपल्स हो जाते हैं, बारीक बारीक दाने होते हैं पानी वाले, ये सब उस इस सोप का यूज़ करने से ख़त्म हो जाएंगे। अब हम जो विटामिन ई कैप्सूल हैं उसमें हल्का सा होल करके दोनों कैप्सूल से जो ऑयल है वो निकालेंगे और इस मिक्सचर में अपना ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और एक तरह से बेस हमारा पूरा तैयार हो चुका है और अब देखिए ये बिल्कुल अच्छे से मेल्ट भी हो चुका है। अब जो जिस मोल्ड्स में हमें ये प्रिपेयर करना है सोप अपना, जिस भी शेप में, आप उस मोल्ड्स में ये अपना जो तैयार मिक्सचर है ये ऐड करें। और ये देखिए मैं प्लास्टिक वाले बोल में भी डाल रही हूँ और इस तरह से ये मेरे तीन लगभग सोप तैयार होने वाले हैं। और ये पूरा मैंने मिक्सचर ऐड कर दिया है। और अब हमें इसे इस तरह से ही आप, वैसे तो अभी विंटर्स का मौसम है, आप चाहो तो ऐसे ही छोड़ सकते हो और अदरवाइज़ आप इसे फ्रीज़र में, ये देखिए मैंने इसे फ्रीज़र में आधे घंटे रखा है और आप देख रहे हैं ये बहुत ही अच्छी तरह से हार्ड हो चुका है, अच्छे से जम चुका है। और इसे जो हमें निकालना है, ये देखिए जो प्लास्टिक वाला बोल है, आप उस इस तरह से उसे प्रेस करें और प्रेस करने से ये जो साइड्स हैं वो रिलीज़ हो जाएंगे और आपका साबुन बिना टूटे बाहर आ जाएगा, क्योंकि हमने इसमें वैसलीन ऐड की थी नीचे। तो ये देखिए ये अलग होने लगा। और अब हम इसे इस तरह उल्टा करके टैप करेंगे थोड़ा सा और बहुत ही इजीली साबुन हमारा बाहर आ जाएगा। ये देखिए, वाव, कोई कह सकता है कि ये साबुन मैंने घर पे बनाया है। बिल्कुल मार्केट जैसा सोप तैयार हुआ है फ्रेंड्स।
इसी तरह से जो सिलिकॉन मोल्ड्स हैं, बहुत ही ईजिली ये बाहर आ जाते हैं, इसमें आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। और आप देखिए कितने सुंदर साबुन बनके तैयार हुए हैं हमारे और बहुत ही इफ़ेक्टिव हैं ये स्किन के लिए। आप एक बार ट्राई करें, पसंद ज़रूर आएंगे, ये मेरी गारंटी है। और इसी तरह से आप किसी भी मोल्ड में तैयार कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं आप सिलिकॉन में करें, मैंने आपको करके भी मेथड दिखा दिया। तो I hope आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा और ज़रूर ये स्किन रेमेडी यूज़ करें और मुझे बताएं अपना एक्सपीरियंस कि आपको ये पसंद आया या नहीं। और अगर ये मेरा वीडियो आपको पसंद आता है तो मैं आपके साथ और भी होम रेमेडीज़ शेयर करूँगी। तो आ, अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और आ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत जल्द मिलेंगे फिर से। Bye bye.